नमस्कार दोस्तों, मैं हसनैन रजा आप सभी के समक्ष उड़ान के इस डिजिटल मंच में पुनः उपस्थित हूं। जैसे कि आपने थंबनेल में देखा होगा, ये हमारी वीडियो सीरीज की दूसरी वीडियो है, जिसमें अपन टारगेट लेके चले कि HOSTEL WARDEN में फाइव आउट ऑफ फाइव जो है वो लेकर के आना है। इसके लिए मैंने पहली वीडियो डाली हुई है जो कि खेल संबंधी महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर के लिए थी। वो अच्छा रिस्पॉन्स रहा उसका और उन सब उसके उस रिस्पॉन्स के लिए आप सभी को धन्यवाद। ये जो हमारा दूसरा वीडियो है ये करंट अफेयर की सीरीज में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। कैसे? क्योंकि आप देखोगे व्यापम के जितने भी पेपर होते हैं वहां एक तो स्पोर्ट्स और दूसरा योजनाएं। और आज का जो वीडियो है हमारा वो योजनाओं को लेकर आया हूं मैं। योजनाओं के साथ कुछ प्रमुख अभियान भी हम लोग देख लेंगे, लेकिन इसमें आप लोग ये बात ध्यान रखना कि केवल MCQ बताना आपको उद्देश्य नहीं रहेगा। उद्देश्य ये रहेगा कि एक MCQ के पीछे जो संभावित प्रश्न बन सकते हैं वो आपको बताया जाए। ठीक है, तो चालू करते हैं अपन बिना देरी किए। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा कि महतारी वंदना योजना, महतारी वंदन योजना की शुरुआत कब की गई थी? ऐसा तो देखो भाई, इसको समझो आप लोग। महतारी वंदना योजना में 8 मार्च, 10 मार्च, 12 मार्च और 14 मार्च ये डेट दिया हुआ है। इसके दो उत्तर हो सकते हैं, डिपेंड करता है प्रश्न के ऊपर। कैसे? फिलहाल इसका उत्तर अपन ऑप्शन के अकॉर्डिंग लेंगे 10 मार्च। ठीक, और वो 10 मार्च क्यों लेंगे? क्योंकि महतारी वंदना योजना की जो पहली किस्त है, आप लोग जानते हो महतारी वंदना योज-, वंदना योजना के तहत एक हजार रुपए प्रति माह जो है महिलाओं को दिया जाता है। ठीक, इसकी जो पहली किस्त है वो 10 मार्च को जो है वो बैंक अकाउंट में डाली गई थी और इसकी जो योजना की शुरुआत हुई थी वो 1 मार्च को हुई थी, यानी कि इसकी जो घोषणा हुई थी वो 1 मार्च 2024 को हुई थी, लेकिन जो पहली किस्त गई थी वो 10 मार्च को गई थी। तो अगर आपको, अ, क्वेश्चन में घोषणा पूछे तो आपको आंसर लेना है 1 मार्च, लेकिन डिपेंड करता है अगर ऑप्शन में 10 मार्च होगा तो फिर ये आपको आंसर लेना पड़ेगा। ये पुराने व्यापम के जो पेपर हुए हैं मैं उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर इसका बता रहा हूं, तो 10 मार्च इसका आंसर होगा, इस बात को आप ध्यान में रखेंगे। महतारी वंदना योजना। नेक्स्ट, इसी, अ, योजना से संबंधित दूसरा प्रश्न, प्रदेश के कितनी महिला, महिलाएं इस योजना का लाभ उठा रही हैं? तो आप लोग देखे होंगे वो जो पॉम्पलेट है जनसंपर्क विभाग का, उस पॉम्पलेट में बार-बार इस डेटा को फोकस कर रहा है। ठीक, सत्तर दशमलव एक दो लाख, तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखेंगे, सत्तर दशमलव एक दो लाख इसका आंसर होगा। अब महतारी वंदना योजना के बारे में थोड़ी बहुत बातें अपन जान लेते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया ही है, ठीक, कि प्रति माह जो है वो एक हजार रुपए इसके तहत दिए जाएंगे, लेकिन किसे दिए जाएंगे? पात्र महिला कौन होगी? तो पात्र महिला कौन होगी? जो महिला 1 जनवरी 2024 की डेट में, ठीक, 1 जनवरी 2024 की डेट में 21 वर्ष की थी, ठीक है, 21 वर्ष, यानी कि उसकी आयु जो है वो 21 वर्ष थी, उसको मिलेगा। अगर कोई महिला विधवा है, परित्यक्ता है, तो उसे भी इस योजना का लाभ जो है वो प्रदान किया जाएगा। इसके अंतर्गत आप लोग ध्यान में रखना कि पहले जो विधवा और वृद्धा और जो पेंशन योजना है जो बहुत सारी चल रही है वो इसमें इंक्लूड है, ठीक, यानी कि टोटल मिलाकर के एक हजार रुपए का ही भुगतान किया जाएगा। अगर आपको वार्षिक बोलता है तो वार्षिक भी आप ध्यान में रखेंगे, बारह गुणा एक हजार, यानी कि वर्ष में जो है वो बारह हजार रुपए मिलेगा। इस चीज को ध्यान में रखना। अपात्र महिला कौन होगी, वैसे जानने की आवश्यकता नहीं, लेकिन फिर भी जान लो कि अगर कोई महिला सरकारी नौकरी में है या फिर पूर्व पार्षद, विधायक, है ना, ऐसे कोई पद पे रहती है, तो उन महिलाओं को जो है अपात्र घोषित किया गया है इसमें ऐसा, तो वो इस योजना का लाभ नहीं उठा सकती। ये हुआ हमारा महतारी वंदना योजना, जो कि छत्तीसगढ़ सरकार की अभी है ना, आ, बोल सकते हैं कि उसका मुख है, छत्तीसगढ़ सरकार का ये मुख है ये योजना। नेक्स्ट, बहुत ही महत्वपूर्ण थी पुरानी योजना, इसके पहले वाली योजना। अब इसके बाद जो दूसरी महत्वपूर्ण योजना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट योजना, ठीक, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्यों है? तो क्योंकि आप लोग देख रहे हो कि अभी नक्सल गतिविधियां बहुत ज्यादा बढ़ गई है, है ना, उसका कारण क्या है? तो हमारे माननीय गृह मंत्री जी, है ना, विजय शर्मा जी ने इस योजना की शुरुआत की है, नियद नेल्ला नार योजना, ठीक। ये नियद नेल्ला नार योजना जो है, इसकी जो घोषणा है ये 15 फरवरी को की गई थी, ठीक, इसी वर्ष 15 फरवरी को 2024 में की गई थी, इसको ध्यान में रखना आप लोग। ये नियद नेल्ला नार योजना जो है, इसका आशय क्या होता है, ये प्रश्न है अपना। तो इसका ऑप्शन आप देख लो, आपका अपना बस्तर योजना, आपकी अपनी संस्कृति योजना, आपका अपना गांव योजना, आपका अपना क्षेत्र योजना। तो इसका जो आंसर है वो सी होगा। ध्यान रखेंगे कि ये योजना जो है वो आपका अपना गांव योजना से संबंधित है, ठीक। अब देखो इस योजना के बारे में <clears throat> थोड़ी बहुत बातें आप लोग जानो कि ये योजना क्या है, ठीक। तो ये योजना के बारे में <clears throat> समझना कि घोषणा तो ठीक है 15 फरवरी को 2024 को हुई थी। इस योजना के तहत क्या किया जाएगा कि पुलिस कैंप स्थापित किए जाएंगे, ठीक। पुलिस कैंप कहां स्थापित किए जाएंगे? तो ऐसे क्षेत्र जैसे कि सुकमा, दंतेवाड़ा, बीजापुर, ठीक, नारायणपुर, ये खासकर ये चार जिले, इन चार जिलों में बहुत सारे पुलिस कैंप स्थापित किए जाएंगे और उस कैंप के पांच किलोमीटर के दायरे में, ठीक, इसको ध्यान रखना है डेटा को, पांच किलोमीटर के दायरे में वहां पर मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध करवाई जाएगी। उस कैंप, कैंप जो है वो बेस रहेगा, केंद्र रहेगा, उसके पांच किलोमीटर के दायरे में जो है मूलभूत सुविधाएं, लगभग 25 प्रकार की मूलभूत सुविधाएं, वो भी इस योजना के तहत है, 25 प्रकार की सुविधाएं, जैसे कि बेसिक स्वच्छ जल की स्वच्छ जल की उपलब्धता, है ना, स्वच्छ वायु, अधोसंरचनात्मक विकास जैसे कि सड़क, है ना, भवन, इसके अलावा सोसाइटी की स्थापना, जिला चिकित्सालय की स्थापना, ऐसा। तो मूलभूत सुविधाएँ जो है इस योजनाओं के तहत देने का जो है वो उद्देश्य रखा गया है। इसका मेन जो फोकस है वो ये है कि नक्सल गतिविधियों को बाधित करना, बस ये है। नेक्स्ट अगली स्कीम हमारी, तो अगली स्कीम है प्रधानमंत्री जनमन आवास योजना की शुरुआत किस तिथि को की गई थी? ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है भाई, है ना, इसको ध्यान में रखना कि प्रधानमंत्री जनमन आवास योजना की शुरुआत जो है वो की गई थी 15 नवंबर को, ठीक, 15 नवंबर 2023 को। ये महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि हमारा जो राज्य है वो एसटी बहुल है भाई, है ना, और यहाँ पर विशेष पिछड़ी जनजातियों की संख्या पाँच है, जैसे कि आप लोग जानते हो, छत्तीसगढ़ के जीएस में आप लोग पढ़ते हो। ध्यान रखना कि इस दिन जनजाति गौरव दिवस भी मनाया जाता है। इस योजना का उद्देश्य क्या है? इस योजना को जो है एक और नाम से जानते हैं, इस योजना का नाम है प्रधानमंत्री, ठीक, जनजाति न्याय महाअभियान, ठीक है, जनजाति न्याय महाअभियान, ये इसका एक और नाम है, इसको ध्यान में रखना आप लोग। इसके तहत क्या किया जाएगा, जो विशेष पिछड़ी जनजातियाँ हैं, विशेष पिछड़ी जनजातियाँ पीवीटीजी, पिछड़ी जनजातियाँ, ठीक, जो कि हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में कितनी है आपको पता ही है, पाँच है। तो इन सभी को आवास, सभी को आवास, सभी को जो है वो प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत एक स्पेसिफिक उसके अंतर्गत योजना चला करके जो है वो आवास उपलब्ध करवाया जाएगा। कब चालू हुई थी? तो 15 नवंबर 2023 को। ये राष्ट्रीय स्तर का अभियान है, याद रखेंगे आप लोग, ठीक। तो ये हुआ खत्म अपना। अगली योजना हमारी, मुख्यमंत्री द्वारा किस जिले से इसकी शुरुआत की गई? तो किसकी शुरुआत की गई? तो ऊपर में देख रहे होगे आप लोग, योजना का नाम लिखा हुआ कृषक उन्नति योजना, ये भी छत्तीसगढ़ सरकार की बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है। तो इसका ऑप्शन है मुंगेली, बलौदा बाजार, जसपुर और बालोद, ठीक है। इसके बारे में आप लोग सुने भी होंगे, जानते भी होंगे, लेकिन फिर भी ये पॉइंट स्किप किए होंगे कि इसकी शुरुआत जो है वो बालोद जिले से हुई है। इसको ध्यान में रखेंगे आप लोग, बालोद जिले से ये जो है वो योजना चालू हुई है। क्या है भाई योजना? कुछ स्पेशल नहीं है कि जो धान खरीदी होती है तो धान खरीदी के जितने भी प्रावधान है जो मैनिफेस्टो में भाजपा सरकार लेकर के आई थी अपने घोषणा पत्र में, उसके लिए ये योजना की शुरुआत कर दी गई है। इसके तहत क्या होगा, देख रहे होगे तुम लोग, 21 क्विंटल प्रति एकड़ जो है वो धान खरीदेगी छत्तीसगढ़ सरकार। कितने रुपए में खरीदेगी? तो इकतीस सौ रुपए में खरीदेगी। एमएसपी जो है वो इकतीस सौ रुपए तय किया गया है। आदान सहायता राशि अगर आपको पूछेगा तो ये नौ सौ सत्रह रुपए है भाई। इसको ध्यान में रखना कि आदान सहायता राशि, एक्स्ट्रा राशि का जो भुगतान किया जा रहा है छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा वो नौ सौ सत्रह रुपए है, ठीक। तो एक हुआ कृषक उन्नति योजना। नेक्स्ट, कृषक उन्नति योजना की शुरुआत कब की गई थी? ये भी महत्वपूर्ण हो सकता है भाई, क्योंकि बहुत ज्यादा है ना ये अभी चलन में है ये योजना।
बारह मार्च, ठीक, इसका आंसर होगा बारह मार्च, सीधे सीधे, कोई भी डिटेल नहीं, कुछ नहीं, है ना? <clears throat> क्योंकि इसकी शुरुआत में क्या ही बता सकता हूं मैं, बारह मार्च 2024। नेक्स्ट, शहीद वीर नारायण सिंह श्रम अन्न योजना के तहत संगठित एवं पंजीकृत किसानों को कितने रुपए की दर से भोजन उपलब्ध कराया जाएगा? देखो भाई, ये योजना जो है ये पुरानी है, है ना, जो पहले 2018 के पहले रमन सरकार थी उसके द्वारा ये योजना चालू की गई थी। इसको दोबारा भाजपा सरकार जब बनी है तो इसको फिर से शुरुआत की गई है इसकी। अब इसमें आ, जो अपना क्वेश्चन है वो देखने लायक है, समझने लायक है कि संगठित क्षेत्र बोला है ना, संगठित क्षेत्र, संगठित क्षेत्र के श्रमिकों को जो अन्न है, मतलब जो आपका भोजन है, गर्म पौष्टिक भोजन, वो दस रुपए की दर से उपलब्ध करवाया जाएगा। लेकिन इसी योजना में यह भी है कि अगर वो श्रमिक असंगठित क्षेत्र का है तो फिर उसको पांच रुपए की दर से जो है वो अन्न जो है वो भोजन जो है वो गर्म पौष्टिक भोजन उपलब्ध करवाया जाएगा। इस बात को आप लोग ध्यान में रखना। तो संगठित क्षेत्र के लिए दस रुपए और असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों के लिए पांच रुपए, ऐसा, ठीक। नेक्स्ट, देखो ये सारी योजनाएं जो है इसको, ये सारी नवीनतम योजना है ना, पुरानी योजनाएं वैसे भी व्यापम के एग्जाम में नहीं पूछता है, आपके HOSTEL WARDEN के एग्जाम के लिए ये यही प्रश्न, यहीं पर से प्रश्न बनेंगे, ठीक, बाहर नहीं जाएगा प्रश्न। नेक्स्ट, 2024-25 में क्रीड़ा प्रोत्साहन योजना हेतु बजट में कितनी राशि का आवंटन किया गया है? बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है ना, दो चार योजनाएं है जो है जो भाजपा सरकार के द्वारा जो अभी अभी चालू की गई है वो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, उनमें से ये भी एक प्रमुख है। तो इसका आंसर है, सीधे बता देता हूं मैं, 20 करोड़ रुपए है, ठीक, 20 करोड़। क्रीड़ा प्रोत्साहन योजना समझेंगे इसको, ये कैसी योजना है? प्रोत्साहन के लिए राशि प्रदान की जाती है और अलग-अलग स्तर पे की जाती है। अगर कोई भी युवा या फिर कोई भी छत्तीसगढ़ का निवासी, ठीक, क्रीड़ा क्षेत्र में यानी कि स्पोर्ट्स में अच्छा करता है तो उसको प्रोत्साहन के तौर पर जिला स्तर में, ठीक, जिला स्तर में, <clears throat> आपका संभाग स्तर में, संभाग स्तर में, राज्य स्तर में और राष्ट्रीय स्तर पर, ठीक, ऐसा ये चार स्तर पर जो है वो प्रोत्साहन की राशि प्रदान की जाएगी। इसमें एक हजार रुपए जिला स्तर पर अगर वो अच्छा करता है तो, दो हजार रुपए अगर वो संभाग स्तर पर अच्छा करता है तो, पांच हजार रुपए अगर वो राज्य स्तर पर, है ना, कुछ उत्कृष्ट खेल का प्रदर्शन करता है तो, और पचास हजार रुपए अगर वो, है ना, राष्ट्रीय स्तर पर अच्छा परफॉर्म करता है तो। तो इस राशि को आप लोग ध्यान में रखेंगे, क्रीड़ा प्रोत्साहन योजना। नेक्स्ट, है ना, तेंदुपत्ता संग्राहक योजना के तहत प्रति मानक बोरा कितने रुपए की सहायता राशि प्रदान की जाती है? व्यापम का फेवरेट। जब चार हजार रुपए था तो तो लगातार पूछता था, बार बार पूछता था, लेकिन अब इस योजना का पहला तो नाम बदल दिया गया है। नाम पहले क्या था?
शहीद महेंद्र कर्मा तेंदुपत्ता संग्राहक योजना था, है ना, कांग्रेस की सरकार में, लेकिन अभी इसका नाम बदल करके क्या कर दिया गया है, केवल तेंदुपत्ता संग्राहक योजना। और इसका आंसर जो होगा वो पचपन सौ रुपए होगा। पचपन सौ रुपए प्रति मानक बोरा के हिसाब से जो है वो राशि उपलब्ध करवाई जाती है। एक मानक बोरा में, है ना, एक मानक बोरा में आपको पचपन सौ रुपए जो है वो जो है वो राशि जो है प्रदान की जाएगी। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है हमारा, दीनदयाल उपाध्याय भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना के तहत प्रति वर्ष मजदूरों को कितनी राशि का भुगतान किया जाएगा? तो ये अपना प्रश्न है। सबसे पहले ये कि जो दीनदयाल उपाध्याय भूमिहीन लिखा हुआ है, दीनदयाल उपाध्याय, ये कांग्रेस सरकार के द्वारा शुरू की गई योजना थी, इसके पहली वाली, लेकिन इस योजना का अब नाम जो है वो बदल दिया गया है। पहले इस योजना का नाम क्या था? राजीव गांधी, राजीव गांधी भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना, ये इसका पूरा नाम था, लेकिन अभी इसका नाम में क्या लगा दिया गया है? दीनदयाल उपाध्याय। इस बात को भी आप लोग ध्यान में रखेंगे कि बदला गया है इसका नाम। अब ये जो योजना है, इस योजना के तहत कितने रुपए का भुगतान किया जाएगा मजदूरों को? तो मजदूरों को दिख भी रहा होगा आप लोग को, बड़ा बड़ा लिखा हुआ दस हजार रुपए, दस हजार रुपए का भुगतान किया जाएगा। पहले ये राशि सात हजार थी, बढ़कर नौ हजार की गई, फिर दस हजार की गई, तो इसका आंसर फाइनली क्या होगा? दस हजार। ठीक, दस हजार रुपए की राशि का भुगतान किया जाएगा इसके तहत। नेक्स्ट, अगली योजना हमारी रामलला दर्शन योजना, है ना, ये भी फ्लैगशिप योजना है भाई, है ना, छत्तीसगढ़ सरकार की फ्लैगशिप योजना है, बहुत महत्वपूर्ण। इस योजना के तहत प्रतिवर्ष कितने दर्शनार्थियों को अयोध्या ले जाया जाएगा? अब इस चीज को समझो भाई कि कितने आ, लोगों को ले जाया जाएगा, तो टारगेट जो है, टारगेट प्रतिवर्ष टारगेट ये रखा गया है कि सरकार के द्वारा बीस हजार, लगभग बीस हजार लोगों को कम से कम जो है वो अयोध्या का दर्शन करवाया जाएगा। ठीक है, जो नया राम मंदिर बना है उसका दर्शन कराया जाएगा बीस हजार लोगों को। तो यहाँ इस योजना में आप लोग एक बात ध्यान में रखना कि इसकी जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी दस जनवरी को। ठीक है, दस जनवरी 2024 को इसकी शुरुआत की गई थी। इसके तहत जो है वो एक स्पेशल ट्रेन चलाई जाती है और इस स्पेशल ट्रेन में सरकार की एक टीम होती है, है ना, सरकार की तरफ से एक छोटी सी टीम जाती है, वो पूरा देखभाल करती है, घर से लेकर के, है ना, मंदिर तक के दर्शन, वहां पर रुकने की व्यवस्था, खाने की व्यवस्था, सभी का जो खर्च है वो छत्तीसगढ़ सरकार जो है वो इसकी इस योजना के तहत उठाती है। इसका जो नोडल एजेंसी है वो भी ध्यान में रखेंगे आप लोग, है ना, पर्यटन विभाग, पर्यटन विभाग को जो है इसका नोडल एजेंसी बनाया गया है, इस बात को ध्यान में रखना। और मुख्यमंत्री जो है इसके अध्यक्ष है इस योजना के, इस योजना की सीधे देखरेख करते हैं वो। नेक्स्ट, मुख्यमंत्री निर्माण श्रमिक पेंशन योजना। तो मुख्यमंत्री निर्माण श्रमिक पेंशन योजना, इस योजना के तहत पंजीकृत श्रमिकों को आजीवन प्रति माह कितना पेंशन प्रदान किया जाएगा? तो ये आजीवन के चक्कर में मत रहना भाई आप लोग ना, आजीवन का मतलब एकदम पूरे जीवन जब से काम कर रहे तब से, ऐसा नहीं है। आजीवन का मतलब क्या है कि अगर कोई श्रमिक जो है वो साठ वर्ष से अधिक आयु का है, साठ वर्ष से अधिक आयु का है और पंजीकृत है, और कैसा पंजीकृत है, पिछले 10 साल से वो पंजीकृत है, ठीक, श्रमिक के रूप में, तो फिर उसको इस सहायता राशि, ये सहायता राशि प्रदान की जाएगी कितने रुपए, पंद्रह सौ रुपए। तो पंद्रह सौ रुपए की सहायता राशि इस योजना के तहत जो है प्रति माह जो है वो प्रदान की जाती है, इसको ध्यान में रखना। मुख्यमंत्री निर्माण श्रमिक पेंशन योजना। नेक्स्ट, डॉक्टर खूबचंद बघेल, अन्य योजनाएँ भाई, ये सारी महत्वपूर्ण योजनाएँ अब खत्म है। इसके अलावा जो योजनाएँ हैं, जो मेरा टारगेट था कि पूछा जा सकता है, वो मैं आप लोगों को बता रहा हूं। डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना का नाम परिवर्तित कर क्या रखा गया है? बिलासाबाई केवटीन आयुष्मान स्वास्थ्य सहायता योजना, शहीद वीर नारायण सिंह आयुष्मान स्वास्थ्य सहायता योजना, हेमवंत पोर्ते आयुष्मान स्वास्थ्य सहायता योजना, मिनी माता आयुष्मान स्वास्थ्य सहायता योजना। तो इसका आंसर जो होगा वो होगा शहीद वीर नारायण सिंह आयुष्मान स्वास्थ्य सहायता योजना। इस योजना के बारे में थोड़ी बहुत बात है ना, पहले बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण थी ये। एक जनवरी 2020 को इसकी शुरुआत की गई थी, पहला पॉइंट। दूसरा कि अगर कोई व्यक्ति बीपीएल का है तो उसको है ना पांच लाख रुपए का है ना जो है वो स्वास्थ्य राहत प्रदान किया जाता है इसके तहत। और अगर कोई व्यक्ति एपीएल का है, अबव पॉवर्टी लाइन है ना, तो उसको पचास हजार रुपए तक की इसमें स्वास्थ्य लाभ जो है वो प्रदान किया जाता है। राशि प्रदान नहीं की जाती है, स्वास्थ्य सहायता उपलब्ध कराई जाती है इतने राशि की। बीपीएल के लिए पांच लाख, एपीएल के लिए पचास हजार। चूंकि है ना इसका नाम अभी बदला गया है इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो वीर नारायण सिंह, शहीद वीर नारायण सिंह के नाम पर यह योजना का पुनः नामकरण किया गया है, इसको ध्यान में रखना आप लोग। नेक्स्ट, सुप्रभा कार्यक्रम योजना के प्रथम चरण में कितने जिलों को चिन्हांकित किया गया है? अब ये योजना जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है भाई। क्यों महत्वपूर्ण है? तो वो योजना इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि सुप्रभा कार्यक्रम जो है वो अपने तरीके का थोड़ा स्पेशल कार्यक्रम है। मेरे को लगा स्पेशल, इसलिए ये अभियान बोलो, योजना बोलो, आप उसको जो भी बोलो। सबसे पहले समझो कि इसकी शुरुआत कहां पर से हुई थी। इसकी शुरुआत, ठीक, इसकी शुरुआत हुई थी धमतरी से, धमतरी जिले से इसकी शुरुआत हुई थी। क्या योजना है ये? तो ये ये योजना जो है वो गर्भवती माताओं के लिए है भाई, ठीक है, गर्भवती या शिशुवती, शिशुवती है ना माताओं के लिए है ये। किस लिए है? तो इनकी स्वास्थ्य देखभाल के लिए, स्वास्थ्य देखभाल के लिए। और ये अपने तरीके का अनोखा अभियान है कि इसमें क्या किया जाता है, मेडिटेशन, योगा, ठीक, आयुर्वेदिक पद्धति अपनाई जाती है। आयुर्वेदिक पद्धति, ऐसा मतलब उनकी देखभाल के लिए इस पद्धति को अपनाया जाता है। समझना, इसका आंसर जो होगा फिलहाल कि कितने जिलों को चिन्हांकित किया गया, तो छह जिलों को चिन्हांकित किया गया है। कौन कौन से छह जिले वो भी आप लोग ध्यान में रखेंगे, ऊपर और नीचे एक एक। कौन कौन सा? पहला हो जाएगा ऊपर सरगुजा, ठीक, नीचे हो जाएगा आपका बस्तर, सरगुजा और बस्तर। सरगुजा से नीचे आओगे तो अपना बिलासपुर, ठीक, बिलासपुर एक, इससे नीचे आओगे तो एक अपना रायपुर, इधर बाजू चले जाओगे तो आपका दुर्ग, इधर नीचे चले जाओगे तो आपका धमतरी। ऐसा कितना हो गया? एक, दो, तीन, चार, पांच और छह। तो इसको ऐसा ध्यान में रखेंगे आप लोग, सरगुजा बस्तर, बीच में रायपुर, ऊपर बीएसपी, बाजू में इसके दुर्ग और नीचे तरफ धमतरी, ऐसा। तो ये छह जिलों में संचालित है वर्तमान में। नेक्स्ट अगली योजना हमारी, ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण योजना भाई, है ना। शक्तिपीठ योजना में कितने मंदिरों का पुनरुद्धार किया जाना है? पुनरुद्धार बोलो चाहे इसको विकास किया जाना है, इसका विकसित किया जाना है, है ना। तो ये बहुत महत्वपूर्ण योजना है भाई, इसको ध्यान में रखना। इसका आंसर फिलहाल के लिए है ना पांच होगा। अब इसको ध्यान में रखो, जैसे कि आ, हमारा राम वनगमन परिपथ था, है ना, पिछली सरकार ने उसके ऊपर बहुत ज्यादा फोकस किया, ये सरकार जो है अब इस योजना के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस कर रही है। तो प्रश्न आने की संभावना बहुत ज्यादा है। लगभग इसकी जो लंबाई होगी वो 1000 किलोमीटर की होगी। पांच क्षेत्रों को चिन्हित किया गया है, जैसे कि आपको थोड़ा बहुत इसमें दिख रहा होगा, थोड़ा धुंधला है ये, मैं इसको अलग से बता देता हूं। सबसे ऊपर, सबसे ऊपर जो है वो कुदरगढ़, ठीक, कुदरगढ़ ये सूरजपुर में है ना, सूरजपुर में है ना, माता बागेश्वरी का मंदिर है, तो इसको विकसित किया जाएगा। सूरजपुर के बाद अगला आपका शक्ति, शक्ति में चंद्रहासिनी मंदिर, ठीक, चंद्रहासिनी मंदिर ऐसा इसे विकसित किया जाएगा। इसके बाद आपका बिलासपुर में रतनपुर, ठीक, रतनपुर, रतनपुर में महामाया मंदिर, महामाया मंदिर ये रहेगा। आपका राजनांदगांव जिले में डोंगरगढ़ पड़ता है भाई, तो डोंगरगढ़ में, ठीक, डोंगरगढ़ में बमलेश्वरी माता का मंदिर, बमलेश्वरी माता का मंदिर कितना हो गया? एक, दो, तीन और चार। एक और आखिरी वाला दंतेवाड़ा में, दंतेवाड़ा में <clears throat> बहुत ही फेमस दंतेश्वरी मंदिर, दंतेश्वरी मंदिर। तो ये चार जो है वो शक्तिपीठ को चिन्हांकित किया गया है और इनको एक एक करके इनका विकास किया जाएगा। तो इसको आप लोग ध्यान में रखेंगे, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण शक्तिपीठ योजना। चार धाम यात्रा के तहत जो है इसको आप बोल सकते हो छत्तीसगढ़ की पांच धाम यात्रा, ऐसा। नेक्स्ट, सियान जतन क्लिनिक योजना के तहत सप्ताह में किस दिन निःशुल्क पंजीयन, उपचार और औषधि वितरण किया जाएगा? ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण योजना है भाई, क्योंकि राष्ट्रीय स्तर पर जो है इसको, राष्ट्रीय स्तर पर इसको बहुत सराहा सराहा जा रहा है। तो इसका जो आंसर है, इसका आंसर है गुरुवार। गुरुवार के दिन जो है वो जितने भी बुजुर्ग लोग होते हैं उनको जितनी भी आयुर्वेदिक संस्थान है हमारे यहाँ।
आयुर्वेदिक संस्थान। लगभग छत्तीसगढ़ में ग्यारह आयुर्वेदिक संस्थानों में जो है वो बुज़ुर्गों को उनकी स्वास्थ्य देखभाल के लिए जो है वो इस योजना का संचालन किया जा रहा है। इसको आप लोग मत ध्यान देना ना, अब ये पूरे छत्तीसगढ़ में इसका विस्तार है, महासमुंद से चालू हुआ है, ऐसा ध्यान में रख सकते हो आप लोग। तो ये जो है ये बहुत महत्वपूर्ण योजना है, आयुर्वेदिक पद्धति से, है ना, उनको क्या किया जाएगा, उनकी स्वास्थ्य देखभाल की जाएगी। नेक्स्ट, है ना, मल्टी विलेज योजना का संबंध किस समस्या से संबंधित है? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण फ़िलहाल के लिए, है ना, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण। क्यों? क्योंकि तुम लोग देख रहे हो भाई, जो जल स्तर है वो लगातार कम होता जा रहा है, भी बारिश हो रही है लेकिन जल स्तर जो है वो ऊपर उठ ही नहीं रहे। तो पहला तो आंसर इसका क्या होगा कि भूजल स्तर में कमी, भूजल स्तर में कमी जो है वो इस योजना का मुख्य उद्देश्य है कि भूजल स्तर को ऊपर उठाना है। तो ये तो योजना स्पेसिफिक कहाँ पर चल रही होगी? वहाँ जहाँ भूजल स्तर कम होगा। तो भूजल स्तर हमारे यहाँ कितने जिलों में कम है? तो इन जिलों की संख्या है 18। तो अगर आपको पूछे कि ये जो योजना है मल्टी विलेज योजना ये कितने जिलों में संचालित है, तो वो 18 जिलों में संचालित है भाई, ठीक, 18 जिलों में भूजल स्तर को ऊपर उठाने के लिए समर्पित ये योजना है। नेक्स्ट, प्रधानमंत्री सूर्य घर योजना के तहत कितने घरों को रोशन करने का लक्ष्य रखा गया है? यह भी इंपॉर्टेंट योजना है भाई कि अच्छा इंपॉर्टेंट क्यों है? इसका आंसर तो एक करोड़ होगा भाई, एक करोड़ घरों को है ना रोशन करने का लक्ष्य रखा गया है। ना केवल रोशन करना बल्कि आर्थिक सहायता भी उपलब्ध करवाना। इस योजना के बारे में जानेंगे भाई। इस योजना में क्या है कि सरकार जो है, केंद्र सरकार की योजना है, सरकार क्या कर रही है कि जो सोलार पैनल है, ठीक, सोलर पैनल, आप अपने घर में अगर सोलर पैनल स्थापित करते हो तो आपको इसकी स्थापना में वो अनुदान प्रदान करेगी, अनुदान प्रदान करेगी। अनुदान प्रदान करने के बाद आप जितना अपने घर में उपयोग हो रहा है वो आप उपयोग करो और बाकी का सरकार को बेच दो। तो इस, इसकी भी कीमत यानी कि इसका भी जो है सरकार आपसे वो खरीदेगी। तो ये योजना जो है ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है ना, मोदी जी के द्वारा ये अभी शुरुआत की गई प्रमुख योजना है। नेक्स्ट, देश का सबसे बड़ा सोलर प्लांट छत्तीसगढ़ के किस स्थान पर स्थापित किया गया है? ठीक है, ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण भाई है ना, राष्ट्रीय स्तर की बात हो रही है, सबसे बड़ा है इसीलिए सुकमा, भिलाई, डोंगरगढ़ और रायपुर। तो इसका आंसर होगा डोंगरगढ़। ठीक, डोंगरगढ़ में अभी सबसे बड़ा सोलर प्लांट जो है वो सोलर पैनल की स्थापना की जा रही है, सोलर प्लांट की। ये लगभग 500 एकड़ में किया जा रहा है भाई, 500 एकड़ में। ठीक, ये बनकर तैयार भी हो गया शायद, है ना। तो इसका आंसर जो है वो डोंगरगढ़ होगा, 500 एकड़ में सोलर पैनल को जो है वो उसका विकास किया गया है। नेक्स्ट देखो, तो ये हमारी नई योजना राज्य महिला उद्यमिता नीति है ना, योजना की अवधि क्या है, है ना। मतलब क्वेश्चन ये है कि राज्य महिला उद्यम उद्यमिता नीति की योजना अवधि क्या है, तो इसका जो आंसर है भाई वो 23 से 28 है। आप लोग को दिख भी रहा होगा, है ना।
आप लोग इसमें देख सकते हैं कि इसमें लिखा भी हुआ है 2023 से 28, ठीक, 2023 से 28। अब इसके तहत, अच्छा इसमें सारा डिटेल भी दिया हुआ है, है ना, कि अगर कोई महिला विनिर्माण के क्षेत्र में, विनिर्माण, विनिर्माण के क्षेत्र में, है ना, या फिर सेवा क्षेत्र में, या फिर व्यवसाय के क्षेत्र में, है ना, अगर कोई कार्य करती है तो सरकार के द्वारा उसको अनुदान प्रदान किया जाएगा, है ना, मतलब ऋण की राशि प्रदान की जाएगी, लोन दिया जाएगा। कितना रुपए तक के, तो ये 50 लाख है भाई, लिखा हुआ है साफ साफ, 50 लाख, 25 लाख और 10 लाख, 50, 25 और 10 लाख, ठीक। तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण तो ये वाली अवधि रहेगी, पूछेगा ज्यादा से ज्यादा तो यही पूछेगा 2023 से 28, ठीक, बाकी वो बात की बात है, एक्स्ट्रा आप लोग तैयार रहना, 23 से 28 आप लोग इसको ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट, राज्य में कोरेड अभियान कितने जिलों में संचालित है? अब कोरेड अभियान, ठीक, इसको ध्यान में रखेंगे आप, कोरेड अभियान क्या है, कोरेड अभियान, ठीक, तो पहले तो इसका आंसर होगा 11 भाई, ठीक, आंसर क्या होगा इसका 11। कोरेड अभियान के बारे में थोड़ा बहुत जानो कि ये योजना कैसी है। देखो, ऐसी दुर्घटनाएं जिसमें तत्काल मृत्यु हो जाती व्यक्ति की, तो ऐसी योजनाओं को, मतलब ऐसी घटनाओं को, दुर्घटनाओं को टारगेट किया गया कि उनको कम किया जाए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को बचाया जाए। इसमें आपका सबसे पहले आती है, एक तो आता है आपका कार्डियक अरेस्ट, कार्डियक अरेस्ट, ठीक, एक आता है आपका सर्पदंश, ठीक, सर्पदंश, आत्महत्या, एक आता है आपका आत्महत्या, एक है आपका पैरालिसिस, ठीक, पैरालिसिस। तो ये इतनी चीजें हैं भाई, इतनी बीमारियां इसमें इसके अंतर्गत चिन्हांकित की गई है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को बचाया जाए। ये कोरेड अभियान 11 जिलों में संचालित है, इसको आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट, नोनी जोहार योजना का संबंध किससे है? बालिका सम्मान, बालिका पोषण, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो संबंध है भाई वो बालिका सम्मान से है, है ना। हमारी वर्तमान सरकार के द्वारा ये योजना चालू की गई है। इसके तहत अगर कोई भी महिला जो 18 से 35 वर्ष आयु की है, है ना, किसी भी क्षेत्र में, जैसे कि कला, है ना, विज्ञान, समाज सेवा या फिर खेल के क्षेत्र में अगर उत्कृष्ट प्रदर्शन करती है तो उसको सम्मानित किया जाएगा। इसके लिए योजना चालू की गई है, नोनी जोहार योजना, इसको ध्यान में रखेंगे आप लोग। नेक्स्ट, पक्षी सर्वेक्षण अभियान का आयोजन 2024 में किस स्थान पर किया गया है? तो ये जो अभियान है थोड़ा सा अभी चर्चा में है, भोरमदेव अभ्यारण्य में यहां पर किया गया है इसका आयोजन। समझेंगे क्यों चर्चा में है, क्योंकि देखा गया कि बहुत सारी प्रजातियां जो है जो पहले यहां विद्यमान थी अब वो वहां पर नहीं है, विलुप्त हो गई है या फिर पलायन कर गई है, वो बात की बात है। लेकिन बहुत सारी जो प्रजातियां थी, लगभग तिरपन या चौवन के करीब प्रजातियां जो है वहां पर से अभी नहीं मिली है। तो ये आप ध्यान में रखेंगे, भोरमदेव अभ्यारण्य। अगला, अगला प्रश्न रहेगा हमारा, एक पेड़ मां के नाम अभियान महावृक्षारोपण, है ना, की शुरुआत कब की गई थी? तो इसको ध्यान में रखना आप लोग, है ना, बहुत सारे बैनर बैनर पोस्टर आप लोग देखते होंगे रास्ते में। तो इसकी जो शुरुआत है वो राष्ट्रीय स्तर पर पांच जून को की गई थी। कब की गई थी? पांच जून को, ठीक है, मोदी जी के द्वारा की गई थी। आप लोग जानते हो पांच जून को क्या होता है। तो पांच जून को इसकी शुरुआत की गई थी, लेकिन अगर आपको छत्तीसगढ़ में पूछा कि इसकी शुरुआत कब हुई थी, तो ये हुई थी ग्यारह जुलाई को, ठीक है, ग्यारह जुलाई 2024 को इसकी शुरुआत हुई थी। मुख्यमंत्री, हमारे मुख्यमंत्री जी के द्वारा जो है अपने ही घर में एक वृक्ष एक वृक्ष लगा करके इसकी शुरुआत की गई थी 11 जुलाई 2024 को। और इसके तहत क्या लक्ष्य रखा गया है, लक्ष्य भी आप लोग ध्यान में रख सकते हो भाई कि चार करोड़ पौधों का रोपण करना, चार करोड़ पौधे, ऐसा। नेक्स्ट, अगली योजना हमारी नई चेतना जेंडर अभियान। अभियान से क्वेश्चन है भाई है, नई चेतना जेंडर अभियान 2.0 2.0 का संचालन कब किया गया? चार से चौबीस सितंबर, तीन से तेईस सितंबर, चार से बाईस सितंबर, चार से तेईस सितंबर। तो इसका आंसर होगा डी, चार से तेईस सितंबर। कैसा अभियान है देख सकते हो, नई चेतना जेंडर अभियान, यानी कि महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए इसकी शुरुआत की गई है। ये डेट इंपॉर्टेंट है, यहीं पर से प्रश्न पूछेगा आपसे। अगला कि नया सबेरा अभियान किस जिले से संचालित किया जा रहा है, ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है भाई, इसको ध्यान में रखना आप लोग। नया सबेरा अभियान, अभी जितने भी नशा मुक्ति अभियान है उन सभी का नाम और वो जिले, संबंधित जिले, ये आप लोग याद रखना। इसका आंसर होगा गरियाबंद। आप लोग इस बैनर में भी देख सकते हैं, दिख भी नहीं रहा होगा आप लोग को, ये गरियाबंद के लिए है। इसको ध्यान में रखना कि रायपुर में, ये रायपुर में एक अभियान चलाया गया नशा मुक्ति के लिए, हेलो जिंदगी, ठीक, हेलो जिंदगी अभियान। बिलासपुर में एक अभियान, अभियान चलाया गया जिसका नाम क्या है, निजात, ऐसा पर्टिकुलर। हालांकि निजात अभियान छत्तीसगढ़ के बहुत सारे जिलों में चल रहा है, बिलासपुर में भी है, रायपुर में भी है, दुर्ग में भी है, लेकिन पर्टिकुलर निजात अभियान कहां से समर्पित है, कहां को समर्पित है, तो बिलासपुर को। हेलो जिंदगी रायपुर के लिए, गरियाबंद में अभी अपन पढ़े नया सबेरा अभियान। अब ये सारे अभियान के बारे में थोड़ा बहुत आप लोग जानो, ये फेमस है थोड़े, और ज्यादातर जो है वो नक्सल, नक्सली हिंसा से संबंधित है। तो पूना नारकोम अभियान कहां से संबंधित है, सुकमा जिले से। पूना वेश अभियान, आप लोग इसका पहले स्क्रीनशॉट ले लो भाई, ठीक, ये तो पूना नारकोम अभियान सुकमा जिले से, पूना वेश कांकेर से, मावा गिरदा कोंडानार अभियान दिख ही रहा है आप लोग को कहां से संबंधित होगा, कोंडा गांव से। बाल जतन अभियान, अब इसके बारे में थोड़ा बहुत जानो। पहले तो यह कि ये मनेन्द्रगढ़ से संबंधित है बाल जतन अभियान। यह अभियान क्या है कि जो घुमंतु बच्चे हैं, यानी कि जिनका कोई घर परिवार नहीं है, उन घुमंतु बच्चों को या कचरा उठाने वाले बच्चों को क्या किया जाएगा, आ, शिक्षा से जोड़ा जाएगा और उनका क्या क्या किया जाएगा, उनका स्वास्थ्यगत देखभाल किया जाएगा। तो ये अभियान जो है ये बड़ा फ़ेमस हो रहा है राष्ट्रीय स्तर पर, बाल जतन अभियान। आने वाले समय में ये थोड़ा चर्चा का विषय बनेगा और महत्वपूर्ण भी है ये। निया नार निया पुलिस, ठीक, तो ना ना से करके है, याद रख लेना, ना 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 करके है, और इसका आंसर भी क्या होगा, नारायणपुर, है ना, नक्सली हिंसा से संबंधित ये भी अभियान। और अगला अभियान ये राष्ट्रीय स्तर, अंतरराष्ट्रीय स्तर का ऑपरेशन इंद्रावती, ध्यान में रखना भाई, ये हैती से संबंधित है, है ना, वहाँ पर सिविल वॉर जो हो रहा है, वहाँ पर से भारतीयों को वहाँ पर से निकालने के लिए, हटाने के लिए विदेश मंत्रालय के द्वारा चालू किया गया हैती के लिए ऑपरेशन इंद्रावती। तो ये हमारा आज का जो कंटेंट रहेगा, आशा करता हूं कि आप लोग को ये जो वीडियो है, ये जो कंटेंट है आप लोग को अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा लगा होगा तो आप लोग इसको कंटिन्यू करेंगे, आगे भी जो वीडियोस है वो आते रहेंगे। मैं कोशिश करूंगा कि जल्दी से जल्दी नया नया वीडियो डालते रहूं, ताकि आप लोग का जो HOSTEL WARDEN का एग्जाम है उसके पहले पहले सारा करंट अफेयर हम लोग कंप्लीट कर ले। आप लोग इसको शेयर भी करेंगे अगर आप लोग को अच्छा लगेगा तो। तब तक के लिए मिलते हैं, धन्यवाद।